21वीं प्रतिज्ञा जो परम पूज्य बोधिसत्व Babasaheb Dr Ambedkar जी ने हमें दिलाई, उसमें उन्होंने कहा कि मैं ऐसा मानता हूं कि मेरा पुनर्जन्म हो रहा है। आखिर ऐसा उन्होंने क्यों कहा कि मेरा पुनर्जन्म हो रहा है? क्योंकि बाबा साहब ने 1935 में कहा था कि यह मेरे वश में नहीं है कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ हूं, मेरे वश में नहीं है, लेकिन यह निश्चित है कि मैं हिंदू धर्म में मरूंगा नहीं। और उसी के बाद उन्होंने सारे धर्मशास्त्रों का अध्ययन किया। उन्होंने इस्लाम को भी पढ़ा, उन्होंने सिखिज्म को भी पढ़ा, क्रिश्चियन को भी, जो, जो क्रिश्चियंस कम्युनिटी क्रिश्चियंस का धर्म है उसको भी पढ़ा, और उसके बाद में उन्होंने बौद्ध धर्म को भी पढ़ा। और सबको पढ़ने के बाद वो इसी निष्कर्ष पर पहुंचे कि अगर कोई सद्धर्म है तो वो बुद्ध का बताया हुआ ही धर्म है, भगवान बुद्ध का धर्म है, और उसी को अपनाना चाहिए। और उसी को जब उन्होंने अपनाया तो एक व्यक्ति जैसे एक कहें कि बहुत बुरे हालात में था या कैद में था, वहां से निकल के दूसरी जगह जा रहा है, एक स्वच्छंद वातावरण में जा रहा है, एक स्वतंत्र वातावरण में जा रहा है, एक समानता के वातावरण में जा रहा है, एक ज्ञान के वातावरण में जा रहा है, जहां कहीं किसी के साथ भेदभाव नहीं है। तभी इसीलिए उन्होंने कहा बाबा साहब ने कि मैं मानता हूं कि मेरा पुनर्जन्म हो रहा है, एक नया जन्म हो रहा है, नया जीवन हो रहा है, क्योंकि वो बौद्ध धर्म की दीक्षा लेकर बौद्ध धर्म में प्रवेश कर चुके हैं। ऐसा उन्होंने अपनी 21वीं प्रतिज्ञा में हमें बताया है और हमें भी उन्हीं के बताए रास्ते पर चलना चाहिए।